मौत को छोड़कर हर बीमारी का इलाज है इस बीज के अंदर। कौन से बीज के अंदर, आइए जानते हैं। दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। और अगर आप हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। हमें स्वास्थ्य संबंधी कोई भी समस्या होती है तो हम उसे ठीक करने के लिए डॉक्टर और दवाइयों का सहारा लेते हैं, लेकिन फिर भी पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाते। अगर हम कहें कि अपनी किसी भी बीमारी का कारगर इलाज आप घर बैठे कर सकते हैं तो आपको शायद हमारी बातों पर यकीन नहीं होगा, लेकिन ये सच है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसी चीज़ के बारे में जिसमें गंभीर से गंभीर बीमारियों से लड़ने की क्षमता छुपी हुई है। हम बात कर रहे हैं कलौंजी की। कलौंजी आपको कैंसर, डायबिटीज़, किडनी की समस्याएं, ब्लड प्रेशर, फेफड़ों की समस्या, liver, breast cancer, prostate, asthma और बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से बचाता है। आइए अब बात करते हैं कलौंजी के तेल के बारे में। कलौंजी का इतिहास सालों पुराना है। सदियों से इसका उपयोग मसाले और दवाइयों के रूप में किया जाता रहा है। इसके औषधीय गुणों के चलते भी कहा जाता है कि कलौंजी के तेल में हर मर्ज का इलाज है, सिवाय मौत के। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, कलौंजी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा जैसे सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर की रोगों के प्रति लड़ने की क्षमता को मजबूत करते हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कलौंजी के तेल से होने वाले फायदों के बारे में। नंबर एक, कैंसर। कलौंजी का तेल शरीर में कैंसर की कोशिकाओं को विकसित होने से रोकता है और उन्हें नष्ट करता है। यह कैंसर के रोगियों में स्वस्थ कोशिकाओं की रक्षा करता है। कैंसर से पीड़ित व्यक्ति को कलौंजी के तेल की आधी बड़ी चम्मच को एक गिलास अंगूर के रस में मिलाकर दिन में तीन बार लेना चाहिए। ऐसा करने से कैंसर की कोशिकाएं जड़ से समाप्त हो जाएगी। नंबर दो, खांसी और दमा। खांसी और दमा की शिकायत होने पर छाती और पीठ पर कलौंजी के तेल की मालिश करें। तीन चम्मच कलौंजी का तेल रोज पिएं और पानी में तेल डालकर इसका भाप भी लें। ऐसा करने से खांसी और दमा जड़ से समाप्त हो जाएगा। नंबर तीन, डायबिटीज़ यानी कि शुगर। डायबिटीज़ के मरीजों को एक कप कलौंजी के बीज, एक कप राई, आधा कप अनार के छिलके को पीसकर चूर्ण बना लेना चाहिए। आधे चम्मच कलौंजी के तेल के साथ इस चूर्ण को रोज नाश्ते के पहले एक महीने तक लेने से आराम मिलता है। नंबर चार, किडनी स्टोन या फिर यूं कहें किडनी में पत्थरी की समस्या। पाव भर पीसी हुई कलौंजी को शहद में अच्छी तरह से मिला लें। इसमें से दो चम्मच मिश्रण और एक चम्मच कलौंजी के तेल को एक कप गर्म पानी के साथ मिलाकर रोजाना नाश्ते से पहले लें। ऐसा करने से गुर्दे की पथरी से आराम मिलेगा। नंबर पाँच, हृदय रोग और ब्लड प्रेशर। जब भी आप कोई गर्म पानी पिए तो उसमें एक चम्मच कलौंजी का तेल मिला लें। तीन दिन में एक बार पूरे शरीर पर इस तेल की मालिश भी करें और आधा घंटा धूप भी लें। लगातार एक महीने तक ऐसा करने से हृदय रोग और ब्लड प्रेशर से पीड़ित व्यक्ति को आराम मिलता है। नंबर छः, सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग। शरीर पर सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग हो जाने पर पंद्रह दिनों तक रोजाना पहले सेब का सिरका शरीर पर मलें और फिर कलौंजी का तेल मलें। ऐसा करने से सफ़ेद दाग और कुष्ठ रोग से छुटकारा मिलता है। नंबर सात, कमर दर्द और गठिया। कलौंजी के तेल को गर्म करके जहां पर आपको दर्द है वहां पर मालिश करें और एक चम्मच कलौंजी का तेल दिन में तीन बार सेवन करें। पंद्रह दिनों तक ऐसा करने से बहुत आराम मिलेगा। नंबर आठ, सिर दर्द। लगातार सिर दर्द होने पर माथे और सिर के दोनों तरफ कान के आसपास कलौंजी का तेल लगाएं और नाश्ते के पहले एक चम्मच तेल का सेवन करें। ऐसा करने से कुछ सप्ताह बाद सिर दर्द पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। नंबर नौ, आंखों की समस्या के लिए रोज सोने से पहले पलकों और आंखों के आसपास कलौंजी का तेल लगाने और एक चम्मच कलौंजी के तेल को एक कप गाजर के रस के साथ एक महीने तक लेने से आंखों से संबंधित समस्या में फायदा मिलता है। नंबर दस, मानसिक तनाव दूर करता है। एक चाय की प्याली में एक बड़ी चम्मच कलौंजी का तेल डालकर लेने से मन शांत होता है और तनाव कम होता है। इसके अलावा याददाश्त भी बढ़ती है। नंबर ग्यारह, बालों की समस्या दूर करें। बालों में नींबू का रस अच्छी तरह से लगाएं। पंद्रह मिनट बाद बालों को शैम्पू कर लें। वह अच्छी तरह धोकर सुखा लें। सूखे बालों में कलौंजी का तेल लगाएं। एक सप्ताह के उपचार के बाद बालों का झड़ना बंद हो जाएगा। बालों में रूसी होने पर 10 ग्राम कलौंजी का तेल, 30 ग्राम जैतून का तेल, इन दोनों को लेकर हल्का गर्म करें। उसमें 30 ग्राम पीसी हुई मेहंदी को मिलाकर बालों में लगाएं और एक घंटे बाद बालों को धोकर शैम्पू कर लें। ऐसा करने से बालों की रूसी की समस्या दूर हो जाएगी। नंबर बारह, सुंदर और आकर्षक चेहरा। एक चम्मच कलौंजी का तेल, एक चम्मच जैतून का तेल, इन दोनों को मिलाकर चेहरे पर मसाज करें और एक घंटे बाद चेहरे को धो लें। कुछ दिनों में आपका चेहरा चमक उठेगा। इतना ही नहीं दोस्तों, कलौंजी का तेल स्वपन दोष, नपुंसकता, रक्त प्रदर, श्वेत प्रदर, डिलीवरी के बाद दुर्बलता आदि में बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके अलावा कलौंजी के बीजों को सुबह खाली पेट गुनगुने पानी के साथ अगर आप खाएंगे तो इससे डायबिटीज़ और एसिडिटी से राहत मिलती है। इसके अलावा ऐसा करने से कील मुहांसों की समस्या से भी छुटकारा मिलता है। दोस्तों, अगर आप कलौंजी का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपका खून साफ होता है, खून से गंदे पदार्थों को यह बाहर निकालता है, जिससे आपका शरीर बीमारियों से बचा रहता है। तो देखा दोस्तों आपने कि कलौंजी हमारे स्वास्थ्य के लिए कितनी लाभदायक होती है। आशा करते हैं आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको मिल सके नए नए वीडियो सबसे पहले।